Welcome back to our youtube channel. आप लोगों का यही सबसे ज़्यादा कमेंट रहता है कि जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट आ रही है 20 तारीख से पहले, उसमें कटअप कितना डाउन जा सकता है, क्योंकि 14,700 पदों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट के लिए मुहर लग चुकी है। वन जॉब वन कैंडिडेट, आप समझ सकते हो कि जो मल्टीपल रिजल्ट आई है वहां से 14,700 ऐसे सीटें निकल के सामने आई है जिस पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो में हम संपूर्ण चर्चा करने वाले हैं, चाहे वन टू फाइव हो या सिक्स टू एट हो या नाइन टू टेन हो या इलेवन टू ट्वेल्व हो या किसी भी सब्जेक्ट से हो, पिछले बार का सप्लीमेंट्री रिजल्ट देखेंगे। और जो bpsc tre 1.0 में जिस तरीके से सप्लीमेंट्री रिजल्ट आई थी 4300 कुछ पदों पर, लेकिन 2700 पदों पर ही सिर्फ सप्लीमेंट्री रिजल्ट घोषित किया गया है। क्या कारण था, इस बार क्या हो सकता है, कितना कम कटअप जा सकता है, पिछले बार कितना कम कटअप गया है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। और इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जुड़ जाइए, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आने वाला हर एक अपडेट आपको इसी तरीके से मिलती रहेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। सबसे पहले तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, आप सभी को बीपीएससी में जो असफल हैं, जो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर से छूटे हुए, जो डेट ऑफ बर्थ के कारण छूटे हुए हैं, बिल्कुल रिलैक्स रहिए, आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिर से चौदह हज़ार पदों सप्लीमेंट्री रिजल्ट आ रही है। और आप सभी का ये भी ज़्यादा कमेंट था कि कब आएगी, बहुत ही जल्द बीस तारीख से पहले उम्मीद है कि यहाँ पर एक चीज़ चर्चा किया गया है कि अभी जो है चौरानवे हज़ार शिक्षकों के अनुशंसा प्राप्त हो चुका है, लेकिन टोटल एक लाख पार हो जाएगी। एक लाख दस हज़ार लोगों के नियुक्ति पत्र देनी है तेरह तारीख को। तो कहने का मतलब है हो सकता है आपका कल ही रिजल्ट आ जाए या परसों आ जाए, क्योंकि कल आठ तारीख है और आठ तारीख का लास्ट काउंसलिंग का डेट है, फ्रेश जो अभी रिजल्ट आई है उसके लिए। लेकिन जो नौ तारीख से डेट जो है यहाँ पर बढ़ सकती है, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है पूरक परीक्षा फल आने पर काउंसलिंग की तिथि बढ़ाई जा सकती है। तो हो सकता है पूरक परीक्षा फल कल ही या परसों नौ तारीख को आपको देखने को मिल जाए और काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है डेट जो है आठ तारीख से लेकर उम्मीद है कि बारह तारीख तक हो जाएगी, क्योंकि तेरह तारीख को हर हालत में ज्वाइनिंग लेटर देनी है। तो इस तरीके से टोटल एक लाख से अधिक स्टूडेंटों को जो है यहाँ पर नियुक्ति पत्र प्राप्त किया जाएगा और पूरक परिणाम वाले जो भी है सप्लीमेंट्री रिजल्ट वाले इधर ही पब्लिश किया जा सकता है, क्योंकि अगर बाद में रिजल्ट आती है तो फिर से बायोमेट्रिक सिस्टम लगाना, काउंसलिंग की प्रक्रिया करना थोड़ा अलग अलग मतलब लेट हो जाएगी। अगर इसी में हो जाता है तो बहुत ही जल्दी हो जाएगा, नहीं तो अगर बाद में होती है तो थोड़ा लेट इंतज़ार करना पड़ जाएगा। अब कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो कटअप है वह कितनी डाउन जा सकती है। इसके लिए हम आ गए बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर, और ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के बाद में आपको क्या करना है, होम पेज में आ जाना है। और होम पेज में आने के बाद में आप जिस भी सब्जेक्ट से एग्ज़ाम दिए हो, चाहे जिस भी क्लास के लिए दिए हो, उसको डाउनलोड करना है और देखना है उसका कटअप कितना गया है। सपोज that हमने यहाँ पर देखिए सिंपली नीचे आते हैं और सिक्स टू एट का देखते हैं और सबसे ज़्यादा जो कटअप है, सबसे ज़्यादा Cut Off down जाएगी सिक्स टू एट में और सिक्स टू एट में सीटों की संख्या भी ज़्यादा रहेगी। उसके बाद नाइन टू टेन, उसके बाद इलेवन टू ट्वेल्व। ऐसा इसलिए मैं बोल रहा हूँ फ्रेंड्स क्योंकि सिक्स टू एट में जो बच्चे अप्लाई किए होंगे ज़रूरी ज़रूर ही होंगे कि वह है नाइन टू टेन और इलेवन टू ट्वेल्व के लिए एलिजिबल थे। जो इलेवन टू ट्वेल्व के लिए नाइन टू टेन के लिए एलिजिबल थे वह सिक्स टू एट के लिए अप्लाई किए होंगे। तीनों जगह उनका रिजल्ट हो गया होगा। जाहिर सी बात है वो इलेवन टू ट्वेल्व में ही जाना पसंद करेंगे, जिसके कारण सिक्स टू एट और नाइन टू टेन में सीटों की संख्या ज़्यादा देख सकती है। उसमें लगभग तीन से चार नंबर कम होने के चांसेस दिख रही है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है, पिछले बार जो सत्ताईस सौ पदों पर रिजल्ट हुआ था, जो डेट ऑफ बर्थ के कारण छूटे हुए थे, सिर्फ उन्हीं का रिजल्ट आया सप्लीमेंट्री रिजल्ट में। तो समझ सकते हो कि सेम नंबर पर कितने स्टूडेंट रहते हैं। बात है सेम नंबर का। जी हाँ फ्रेंड्स, सेम नंबर पर मान लीजिए आपका 68 मार्क्स आया है तो 68 मार्क्स में बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, ठीक है ना। तो जिसका डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा होगा उन्हीं को लिया जाएगा। कहने का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि एक मार्क्स पर, सेम मार्क्स पर लगभग 200 से 300, 400, 500, 600, 600 तक आपको स्टूडेंट देखने को मिल जाती है। तो उस कंडीशन में जिसका मार्क्स, जिसका डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा रहेगा उसी को होगा। तो चौदह हज़ार सात सौ कुछ पदों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट आ रही है। तो कहने का मतलब यह है कि सिक्स टू एट में लगभग दो या तीन नंबर कम जा सकती है, लेकिन इलेवन टू ट्वेल्व में बहुत ही कम Cut Off जाएगी। जो डेट ऑफ बर्थ के कारण छूटे हुए हैं उन्हीं को सिर्फ मौका मिल सकता है, जहां तक मेरा अनुमान कहता है। जिस तरीक़ा से हम bpsc tre 1.0 में रिजल्ट बनाते रहे हैं और जिस तरीक़ा से हमने अनुभव प्राप्त किया उस तरीक़ा से मैंने आपको बता रहा हूँ। नाइन टू टेन में दो नंबर जिसका कम है उसको भी मिल सकती है। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपका कितना मार्क्स है, कितना नंबर कम है और किस कैटेगरी से है, किस सब्जेक्ट से हो, क्योंकि एनालिसिस करने में फिर दिक्कत नहीं होगी, ताकि हम सटीक यहाँ पर हम बता पाए। देखिए एक एग्जांपल के तौर पर हम बता देते हैं, ये सिक्स टू एट का सोशल साइंस का पेपर है और यहाँ पर देख सकते हो अनरिजर्व के लिए 85 कटअप गया है और डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ छियासी तक लिया गया है। तो अभी भी 85 वाले स्टूडेंट को पूरा सिलेक्टेड नहीं हुए हैं, कम से कम यहाँ पर देख सकते हो चौदह साल के गैप है। चौदह साल वाले स्टूडेंट उन्नीस सौ छियासी तक लिया गया है, मतलब चौदह साल तक का स्टूडेंट को लिया जाएगा। कम से कम अभी भी नहीं होगा तो इसमें डेढ़ सौ से दो सौ स्टूडेंट देखने को मिलेंगे, तो उनको लिया जाएगा। फिर इसका डाउन आएंगे 84 पर, तब उसमें 84 वालों को लिया जाएगा। तो इस तरीक़ा से मुझे लगता है कि दो तीन नंबर हम बहुत ज़्यादा बता दिए, ठीक है ना। हो सकता है कि एक नंबर ही कम हो, बस उसी पर रह जाए, क्योंकि सभी को मिलाकर पूरा क्लियर आ रही है, सभी सब्जेक्ट को मिलाकर आ रही है। और आप जानते हो कि यहाँ पर हर सब्जेक्ट अलग-अलग है, हर कैटेगरी अलग-अलग है, तो कैटेगरी वाइज भी देखा जाएगा, सब्जेक्ट वाइज भी देखा जाएगा। तो आप लोगों के लिए यहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं है, जो कुछ भी होगा अच्छे के लिए होगा। जिनका कम मार्क्स आ रहा है, एक नंबर डेट ऑफ बर्थ के कारण छूटे हुए है, तो पूरा बेफिक्र रहिए, आप लोगों का हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सफलता मिलेगी और आपकी भी ज्वाइनिंग होगी। लेकिन जिनका पाँच नंबर, छः नंबर, आठ नंबर ऐसे कम है, जिनका दस नंबर कम है, उनके लिए भी बिग अपॉर्चुनिटी है। bpsc tre 3.0 आप एग्ज़ाम का तैयारी में लग जाइए, क्योंकि जब बता दिया गया है कि इसका एग्ज़ाम 24 अगस्त को होगी तो 24 अगस्त को ही होगी। बीपीएससी जिस तरीके से साफ़ सुथरा काम कर रही है और जितनी जल्दीबाजी में काम कर रही है, काबिल तारीफ़ है। इसका जितने तारीफ़ किया जाए बहुत ही कम। जिन बच्चों को हो गया होगा, रिजल्ट आ गया होगा, जिनका ज्वाइनिंग हो चुका होगा, वे तो प्रशंसा करते होंगे, साथ ही साथ जिनका नहीं हुआ है उनको भी प्रशंसा करनी चाहिए, ठीक है। तो मैं यही कहता हूँ कि आपको bpsc tre 3.0 के लिए आप अभी से ही प्रिपेयर हो जाइए, अभी से ही तैयारी कर लीजिए, क्योंकि उस समय भी कटअप रहेगी। अभी जिस तरीके से कटअप है, आने वाले समय में धीरे धीरे कटअप टफ होते जाएगी, क्योंकि पैटर्न समझ में आ जाएगा आप सभी को कि किस तरीके से बीपीएससी द्वारा क्वेश्चन पूछा जाता है, कहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं, किस तरीके का है, ठीक है ना। इस तरीके से आप दूसरे स्टूडेंट अगर मेहनत कर रहे हैं तो उससे आपको कई गुना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो अगर आप पीछे रह जाते हो तो फिर आपका रिजल्ट नहीं हो पाएगा दोस्तों। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आप लोग इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर एक स्ट्रेटजी यहाँ पर बताया जाएगी कि किस तरीके से पढ़नी है, क्या करना है, नहीं करना है, कब रिजल्ट आ रही है, कब क्या फॉर्म भरा रहा है, कैसे कैसे, हर एक चीज़ आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। इसलिए आप इस चैनल के साथ जुड़ जाइएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाला हर एक अपडेट आपको इसी तरीके से मिलती रहेगी। चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।